नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सनिवार के दिन काले मिर्च के विसेश प्रियोग किये जाते हैं तो आज हम आपको बहुत सारे प्रियोग बताएंगे लेकिन अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में हर हर महादेव लिखिएगा जीवन में कभी-कभी अपने ही सत्रों हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं के हर कोई सत्रों है अपने भी वहते है अच्छे बी होते हैं अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से आपके परेशनालिटी से आपके खुसाली से जलन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं, कभी कभी तो इतने ज़्यादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं, अब ऐसे में क्या करें, कि सब कुछ बहतर हो जाए, क्या करें, कि सब कुछ ठीक हो जाए, आज हम काले मिर्च की बात करेंगे, काले मिर्च, अगर हम जोतिस की माने, तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं, टोटके किये जाते हैं, बहुत सिंपल सी चीज है, आपके कीचन में होगी, और अगर भोजन में इसका प्रियोग करें, तो आपका स्वास्त भी अच्छा रहता है, नकातमक सक्तियां परिशान जादा करें आपको तब सनीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काले मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के सहरे बांध कर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दें तो सनीदेब के प्रकोप से लाएंगे। कई बार क्या होता है। आप दिन बा दिन उलसते चले जाते हैं। किसीने किसी चीज में कभी बीमारियां परिसान कर रही। कभी धनकी समस्या हैं। कभी पारिबालिक टेंसन है। बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं। एक Ici एसे एसे प tenants होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे मीप माल लेते हैं आपके पहुत साइक परिशाने हैं क्या करेंगे zach productive काम करना है सनिवार के साफ का काली मिर्च के पांच दाने ले ले अब उनको अपने सर से साथ अबार वार ले अपने घर में काम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगरह में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाए अगर चौरहा है आपके आसपास तो वहां चले जाए या ऐसे अस्थान पर चले जाए जहाँ पे लोग टोके नहीं देखे नी ज्यादा सुनसान अस्थान पर मज अब आपका फेस पूरब दिसा में होगा वहीं पर खड़े हो जाईए एक एक करके चार काली मिर्ट चारो दिसाओं में फेगने जो पांचवा बच गया है उसको उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मिक धनलाप के योग ब बहुत सारी परिचानियों से आप बहार निकल आएगे औज हम सत्रू मुक्ति के लिए एक छोटा सा परियोग आपको बताएंगे बहुत सीम्पल है देखिए काली मिर्च आपको लेने है साथ याद खिये साथ काली मिर्च अगर सतुर्थ ज़ादा परिसान करे अपने हो पराय हो सतुर्थ है एक है हजार है सब का नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहे तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा दर-दरा कर ले या पीस ले अब इसको गाई के कच्चे दूद में मिला कर किसी भी सनी बार या सोम बार के दिन जाकर सिबलिंग पर अरपित कर दे भगवान से प्राथना करे कि सत्रों से मुख्ती दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांथ जाएंगे 3 सनी बार या 300 वार लगातार कीज़ेगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाए का कच्चा दूद लेना है और काली विर्च तो यह परियोग जबाब कीजिएगा तो लगातार नमस्जीवाय का जब करते रहिएगा और बात्चित मत कीजेगा प्रियोग करने के स में आप मंदिर में आइस य categor कर सकते हैं लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वहां पर की गई पारत्मा कभी वह दो श्युकार होई जाती छाते हैं अब कई सुबह बहुत जगा दूद भी नहीं देते, दूद वाला लिट से देते हैं, क्या करेंगे तब? तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उर जाएं बढ़ गई है, जीवन में टेंसन बढ़ गई है, परेसानिया बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा परियोग करें, बहुत सिंपल है, आपके उल्जनों को दूर करेंगा, सत्रों को सांत रखेंगा, आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, आप दिसा बटक गए है, या पिर आप लगता है, लक्छ हीन हो गया है, चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तब एक सिंपल सा काम लीजेगा, आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज, और वो अगर भोजपत्र हो, तो और अच्छा, अगर आपके पास भोजपत्र मिल जाता है, तो उससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता, अब इस भोजपत्र पर या नहीं है, तो सफेद कागज ले ले, जिसमें मैथ पनाया जाता है, जिसमें लाइन नहीं होती, खीची भी वही वाला लीजेगा, अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू का नाम लिखिए, अब लिखने के बाद थोड़ा सा सहद उसके उपर लगा दे, जहां पर सत्रू का नाम लिखा है नो, उसके उपर, इसके बाद काली मिर्च के साथ दाने रख दे, अब इस काज़ को जैसे मर्जी वैसे जला दे, जाहे तो काज़ को जला दे, या किसी आग में डाल दे, जलती भी आग में, ये परियोग आपके सत्रू को आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर कर देगा, जब आपने सहद लगाया ना, तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म, आपके बारे में कुछ वो गलस सोच भी नहीं पाएगा, एकदम से सांथ, बहुत सिंपल है, लेकिन प्रियोग अदभूत है, तो सत्रू से मुक्ति पाने के लिए ये प्रियोग अदभूत है और इसका प्रभाव बहुत ज्यादा होत होता है, ऐसे लोग सत्रू होते हैं, जिनको आप न छोड़ सकते हैं, न पकड़ के रख सकते हैं, आप फस चुके हैं, अब यहाँ पर जब ज़्यादा परिसानी हो जाए, तब एक सिंपल सा काम करें, आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने, और गाय का घी, इसी डबे में बरतन में लेकर जाएं, सिपजी के मंदिर, घर में भी कर सकते हैं, बाद में इसको उठा कर काई मिर्च में दबा दीजेगा, अब सिबलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है, अपने काली मिर्च उसको अर्पित कर दें, और नमस सिवाय का अनवरत लगातार जब करते रहें, यह जो काली मिर्च है, हलांकि बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं, काली मिर्च नहीं अर्पित करना चाहिए, लेकिन क्या आपको पता है, काली मिर्च अर्पित करने से, आपके सत्रू विरोधी तो सांथ होते ही है, साथ ही अगर कोई गरहों की पिड़ा है खास कर रहा हूँ के तू सनी बिगड़ा हुआ है तो वो जरूर सांथ हो जाता है और आपके जीवन के मुश्किलें कम करता है जब आप काली मिर्च और घी सिवलिंग पर अरपित करेगा तो अपनी कामना कहिएगा बोल बोल कर मन में नहीं मन की बहुत सारी बाते होती है अच्छी बुरी डर भै लेकिन हर बात पूरी होने लगी तब तो हो गई इसलिए जो भी आपकी कामना है वो बोलिए इसके बाद जब आप अरपित कर ले फिर एक लोटा जल अरपित कर दीजिएगा तब काली मिर्च का एक प्रियोग आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा देखिए एक घर में एक नियम बना ले जब भी आप दिया बाती करते हैं साम के वक्त याद रखिए साम के वक्त तब दीपक में एक काली मिर्च का दाना डाल कर और फिर जलाए अगर धन चाहते हैं तो एक छोटा सा प्रियोग करें काली मिर्च के पांच दाने ले सर से साथ बार घुमा ले और फिर किसी चौराहे या सुनसान जगह पर खड़े होकर चारों दिसाओं में चार दान की तरफ उच्छाल का फेग दें फिर पीछे मुल कर मत देखे घर चले आए लेकिन अगर सनी के कस्टों से मुस्किलों से परेसान है या कुंडली में सनी बिगड़ा हो तो काली मिर्च का टोटका यानि की काले कपड़े में थोरी सी काली मिर्च और एक सिक्का बांध कर किस करने जा रहे हैं मन में डर है आप बच्चों का बिभा समंधी बाते करने जा रहे हैं जमीन ज्यादा समंधी बाते करने जा रहे हैं आप सोचते हैं कि उसमें सफलता मिले तब क्या करेंगे एक काली मिर्च का दाना सिबिलिंग पर काम के लिए अपने घर से निकलते हैं तो आगे निकल जाए पीछे मुरका मत देखिएगा आप जो भी कारे के लिए निकले है ना उसमें सफलता मिलेगी एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखे कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इदादों घूमते हैं कभी उनको अं किसी तरह कोई तंत्र क्रिया होंगी उपरी हवा होगा तो वो निकल जाता है जो घर का सबसे अंधेरा कोना है उस कोने में साम के वक्त एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्च के डाल दें बाती के पास ही रखिएगा ताकि वो संबब हो तो दान जरू करें